2019 के लोकसभा चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहे हैं, राजनीतिक गलियारों में सियासी घमासान तेज होता जा रहा है। इसी बीच बहुजन समाज पार्टी की मुखिया बहन mayawati को प्रधानमंत्री प्रत्याशी के तौर पर पेश कर रहे हैं bahujan samaj के तमाम लोग और bsp के कार्यकर्ता। हम लोगों से जानना चाहेंगे कि आखिर क्यों ज़रूरी है mayawati प्रधानमंत्री के लिए और क्या 2019 में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद वक्त में हैं, क्या उनकी टक्कर की एक वो चेहरा हैं, क्या bjp को वो टक्कर दे पाएंगी? साथ में सुदेश आर्य मौजूद हैं जो सोशल मीडिया पर bahujan samaj के मुद्दों पर और bsp के लिए प्रखर रूप से काम कर रहे हैं ज़मीनी स्तर पर। क्या लगता है सुदेश कुमार आर्य जी, mayawati क्यों ज़रूरी है पीएम के तौर पर इस देश के लिए?
देखो, एक तो पहले तो आप सभी को साधुवाद यहाँ आने के लिए। जय भीम। जब बहन जी की बात है तो एक नारा है, bahujan युवाओं ने ठाना है बहन जी को पीएम बना। आ, सभी को पता है भारत में जब चार बार बहन जी एक बड़े राज्य की मुख्यमंत्री रहीं, आपने देखा होगा जो बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, उसमें चार बार जो जिस राज्य की बहन जी मुख्यमंत्री रहीं और उनके शासनकाल में भारत के जितने भी राज्य हैं आप देखोगे उनमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट रही थी। जब बहन जी को वो राज्य मिला पूर्व 2007 से 2012 के बीच में, तो 2007 में जब उस राज्य की जीडीपी जो थी साढ़े चार परसेंट थी, बहन जी के शासनकाल में जैसे जैसे उन्होंने शासनकाल किया पूरे पाँच साल का, साढ़े नौ परसेंट जीडीपी हुई। मतलब आपको उस राज्य को खुशहाल करने का जो काम था बहन जी ने किया। और जो महापुरुषों की जो देन थी भारत में सब समाज की, जो बाबा साहब की बात करूं, पेरियार जी की बात करूं, फूले जी की बात करूं, मान्यवर कांशीराम जी के संघर्ष की बात करूं, उन सभी की विचारधारा को बहन जी ने स्थापित किया। सर्व समाज की एक जो व्यवस्था थी उसको सही से स्थापित किया बहन जी ने। तो बहन जी आज की डेट में देखा जाए तो पूरे भारत की सबसे भावी प्रधानमंत्री की दावेदार हैं और भारत की जो तानाशाह है मौजूदा, उसके खिलाफ अगर कोई खड़ा हो सकता है तो बहन जी से बेहतर कोई विकल्प नहीं है। और उनका प्रशासनिक आप जीवन देखेंगे, उनका जो शासन का काल देखेंगे तो कानून व्यवस्था सर्व सर्वोपरि रही है और इसीलिए उनको भारत के आयरन लेडी आयरन लेडी के नाम से जाना जाता है। और हम सभी युवाओं का ये मानना है कि भारत में इस जो आज की डेट में जो आज भारत में जो तानाशाही रवैया लेके मोदी शाही चल रही है लोकतंत्र लोकतंत्र व्यवस्था के खिलाफ, उसमें बहन जी ही ऐसी सक्रिय नेता हैं जो पूरी तरह से भारत के शासन सत्ता को संभाल सकती हैं और पूरे भारत को विकास के रथ पर ले जा सकती हैं। आप देखिए पूरे राज्यों की बात करूं, छत्तीसगढ़ में अजीत जोगी सिंह जोगी ने बहन जी को समर्थन दिया है, कर्नाटका में देवगौड़ा ने दिया है, हरियाणा में आपने देखो इनोला ने दिया है, उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव जी ने समर्थन दिया है, आरजेडी ने दिया समर्थन दिया है बहन जी को। बहुत सारे तमाम जितने भी क्षेत्रीय दल हैं वो बहन जी को प्रधानमंत्री के तौर पर स्थापित करना चाहते हैं। इसीलिए कांग्रेस और bjp में खलबली मची हुई है कि लगता है भारत में bahujan सत्ता का स्थापित होने का वक्त आ गया है और 2019 सबसे ज़्यादा हमारे लिए कहते हैं सार्थक है वो उसमें। तो हम सभी ये चाहेंगे भारत में जितने भी युवा हैं जो आज की डेट में भटके हुए हैं, एक प्लेटफॉर्म पे काम करें, पद का लालच ना लें, सिर्फ और सिर्फ काम और महत्व को, काम को महत्व दें और भारत के संविधान की बिल्कुल भी अवहेलना ना करें, सम्मान करें उसका, क्योंकि भारत के संविधान की जो सम्मान करेगा वही भारत में सत्ता को सही से स्थापित कर सकता है।